नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूँ आप रोजाना स्टडी का टाइम जरूर निकाल रहे होंगे। आज हम एरर फाइंडिंग का सेट 17 करेंगे। 10 सेंटेंस का मतलब है 10 इंपॉर्टेंट रूल्स। ग्रामर को करने का सही तरीका क्या है? आप noun, pronoun, adjective, adverb, conjunction सबके बेसिक रूल्स पढ़ लो। अगर किसी सेंटेंस में नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, एडवर्ब वो पता लग जाए ये क्यों है, ये पता होना चाहिए बेसिक चीजें। उसके बाद में सेट करना शुरू करो एरर फाइंडिंग का सेंटेंस। शुरुआत में टाइम लगेगा, दिक्कत आएगी, बाद में जैसे जैसे आप करोगे आपके रूल्स खुद ब खुद रिवाइज होते रहेंगे टाइम टू टाइम। मैंने जो तरीका अपनाया था पता नहीं था वो गलत था। उसमें क्या करता था मैं, पहले जो है रूल्स को खूब पढ़ना शुरू करा, अब रूल्स को पढ़ा, अगला करना शुरू करा तो पुराने जो है रूल्स वो भूल गए, सेंटेंस कम करे थे। बाद में मेरे टीचर ने बताया कि सेट पे ध्यान दो, सेंटेंस करो ज्यादा अब, और सेंटेंस करते रहे। उसके बाद में क्या हो गया कि रूल्स जो है वो खुद ब खुद ध्यान आया, एक सेंस बन जाता है कि ये चीज ऐसे सही है। तो शुरू करते हैं first sentence, my father has given me everything. मेरे फादर ने मुझे प्रत्येक चीज दी है। Which I needed to succeed, जिसकी मुझे जरूरत है सफल होने के लिए। From guidance to support, guidance से सपोर्ट तक, फ्रॉम के साथ में टू आता है, सही है, फ्रॉम गाइडेंस टू सपोर्ट ये सही है। My father has given me everything, present perfect में ठीक है, मेरे फादर ने प्रत्येक चीज मुझे दी है। विच, ये गड़बड़ है। अब ये आप कहोगे कि भाई एवरीथिंग के साथ विच आया, इसमें क्या है, सेंटेंस का मीनिंग क्लियर हो रहा है। कुछ चीज ऐसी होती है जो हम इंग्लिश में नेटिव स्पीकर को पता होती है कि ये इस पे सूट नहीं कर रही है, वो सेंस लगा लेता है नेटिव स्पीकर, हमें दिक्कत आती है। हमारा तरीका ये होता है फिर कि हम ज्यादा से ज्यादा सेंटेंस करो, इस चीज को थोड़ा ध्यान रखें, कुछ रूल्स को ध्यान रखना पड़ता भी है जरूरी। तो यहाँ पे क्या है कि एवरीथिंग के साथ में विच नहीं आएगा, दैट आएगा। अब ये ऐसे है, मैं पूरा आपको बतलाऊँगा। आपने स्पोर्ट्स शूज पहने, अब स्पोर्ट्स शूज आपने जो है पैंट के ऊपर पहन लिए तो वो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो अच्छे नहीं लगते। बेस्ट किस पे लगेंगे, या तो आपने ट्रैक सूट पहना हो या फिर आपने जीन्स पहनी हो, तो उस पर बेस्ट लगते हैं। सेम यही चीज है कि कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनके साथ में हम जो है ये चीज लगाते हैं, ये हमें ध्यान रखना होता है और सेंस लगाना होता है। तो यहाँ पे देखते हैं कौन कौन से ऐसे वर्ड हैं जिनके साथ में दैट आता है। एवरीथिंग के साथ आप विच नहीं लगाओगे, दैट लगाओगे। नथिंग के साथ में आप विच नहीं लाओगे, दैट लाओगे। द ओनली के साथ में विच नहीं लाओगे, दैट लाओगे। एनी के साथ में भी दैट लाओगे, लाओगे। ऑल के साथ में दैट, एवरीवन के साथ में दैट, नन के साथ में दैट, नो के साथ में दैट, नोबडी के साथ में दैट, मच के साथ में that, little, the same, the few, the little, सबके साथ में जो है दैट आएगा, विच नहीं आएगा। शेक्सपियर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, all that glitters is not gold. प्रत्येक चीज, सारी चीजें चमकने वाली सोना नहीं होती। तो ऑल दैट ग्लिटर्स, हमने विच नहीं यूज करा, ऑल दैट ग्लिटर्स, तो ऑल के साथ में आप विच नहीं लाओ, दैट लाओगे। इसी तरह से एवरीथिंग के साथ में दैट लगाया है। यहाँ पे दो सेंटेंस है, this is the only pen, the only है, ये अकेला पेन है, दैट, अब द ओनली के साथ में दैट आया, आया है, जो आई बॉट यस्टरडे, जो मैंने कल खरीदा था।
My father has spent the little money, मेरे फादर ने थोड़ा सा रुपया खर्च करा, जितना भी था कंप्लीट खर्च कर दिया, द लिटिल मनी जितना भी था पूरा। दैट, द लिटिल मनी के साथ में दैट जो आई गेव हर, जो मैंने दिया। तो my my wife has spent, मेरी वाइफ ने रुपया खर्च कर दिया, थोड़ा सा रुपया, दैट आई गेव हर जो मैंने उसे दिया। तो यहाँ पे हमने द लिटिल मनी के साथ में दैट लगाया लगाया है, और जब द लिटिल है तो भाई द फ्यू के साथ में भी दैट आएगा। तो यहाँ पे इस चीज को ध्यान रखो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इस चीज को ध्यान रखना। फिर आगे बढ़ेंगे, इस चीज को ध्यान रखना। सेकंड सेंटेंस, अब ये रूल में नहीं है, इसको कोई ऐसा नहीं कि आप स्क्रीनशॉट लो। यहाँ पे सेंटेंस का मीनिंग देखते हैं। She asked me to look, उसने मुझसे कहा टू लुक देखने के लिए, एट द ड्रेडफुल लेटर, भयानक लेटर को, बुरे लेटर को, शी हैज गॉट जो उसे मिला है, एंड आस्क्ड और पूछा, how she should reply to it, कैसे उसे रिप्लाई करना चाहिए। ये सेंटेंस काफी लेंथी है, इसको जोड़ के बनाया हुआ है। ये वाला पार्ट देखें तो देखो हाउ शी शुड, ये इनडायरेक्ट में हाउ, उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब नहीं आई है, हाउ शुड शी नहीं आया, शुड बाद में आया है, तो ये इनडायरेक्ट में है। हाउ शी शुड आस्क्ड से जुड़ा हुआ है, क्वेश्चन वर्ड वाला है। आस्क्ड हाउ शी शुड, कैसे उसे रिप्लाई करना चाहिए। यहाँ पे कॉमा आ सकता था, ठीक है। ये बड़ा सेंटेंस है, शी आस्क्ड मी, पूरा पास्ट में देखो, आस्क्ड आस्क्ड, उसने मुझसे पूछा to look at the dreadful letter, बुरे लेटर को देखने के लिए, शी हैज गॉट, अब ये गड़बड़ है, पूरा सेंटेंस पास्ट में, ये बीच में जो है ये जो है प्रेजेंट परफेक्ट में दे दिया। क्या आएगा, हैड करो। अच्छा पास्ट इंडेफिनिट क्यों नहीं आएगा, इसका मीनिंग देखते हैं। शी आस्क्ड मी, उसने मुझसे कहा लेटर देखने को जो उसे मिला था, मींस लेटर पहले मिला था, पहले मिला था मींस पास्ट में पहले, जब पास्ट में पहले हुआ तो पास्ट परफेक्ट में आएगा शी हैड गॉट। अगर आप पास्ट इंडेफिनिट में लगा दो तो ठीक है, कोई नहीं, ठीक है, लेकिन जो बेस्ट सेंस है, जो बेस्ट चीज है वो क्या आएगा पास्ट परफेक्ट में, क्योंकि शी हैड गॉट, ये लेटर पहले मिला था, लेटर को बाद में देखा पहले मिला था, तो ये जो है शी हैड गॉट। देख लो इसे, फिर आगे बढ़ते हैं। Third sentence, there appears to be very little, बहुत कम प्रतीत होता है, लाइजन संबंध, relationship, among the two wings of the party, party के दो धड़ों के बीच, विंग्स मींस ग्रुप, दो धड़ों के बीच, सिंपल सा है, समझ गए होगे भाई, दो के लिए अमंग नहीं आता, क्या आता है दो के लिए बिटवीन, अमंग भी लगा देते हैं कई बार, लेकिन बिटवीन जो होता है ये दो के लिए आता है और कई बार दो से ज्यादा के लिए भी आ जाता है, तो यहाँ पे बिटवीन आएगा, अमंग आता है दो से ज्यादा मेल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कुछ चीजें तो देखो बिल्कुल मैं समझ रहा हूँ आपको पता भी होंगे, जैसे बिटवीन दो के लिए आता है, दो से ज्यादा में आता है तो वो एक सेंस देता है बीच में, उसके ऊपर मैंने जो है वीडियो बनाया हुआ भी है, काफी लेंथी रूल हो जाता है वो। Fourth sentence, found guilty on murder, The accused man found guilty on murder, murder का, कत्ल का दोषी पाया गया। द एक्यूज्ड मैन, दोषी लोग बहुत सारे हैं, वर सेंटेंस्ड, पैसिव वॉइस में सजा दी गई, टू लाइफ इंप्रिजनमेंट, उम्र कैद की सजा दी गई। अब यहाँ पे अगर हम देखें, हिंदी में निकालते हैं, कत्ल का दोषी पाया गया, कत्ल का जो हिंदी में आ रहा वो इंग्लिश में बैठ रहा है यहाँ पे, कत्ल का दोषी पाया गया, क्या आएगा? का, ऑफ, बिल्कुल सेम सेंस आ गया। कई बार सेंस सेम नहीं बैठता हिंदी का एग्जैक्ट इंग्लिश में, यहाँ पे सेम सेंस है, फाउंड गिल्टी ऑन मर्डर, ये पास्ट पार्टिसिपल बना है। अब पास्ट पार्टिसिपल में यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट को रिपीट नहीं करा है हमने, हम यहाँ पे जो है जो छोड़ा हुआ है वो क्या है, द एक्यूज्ड मैन, ये लिखते हैं द एक्यूज्ड मैन वर। अब ये रिपीट होता, फिर द एक्यूज्ड मैन वर आता, तो यहाँ पे रिपीट से बचने के लिए फाउंड गिल्टी से शुरू कर दिया, द एक्यूज्ड मैन छिपा दिया, found guilty of murder comma the accused man, past participle बनाए, तो दो सेंटेंस को इस तरह हम जोड़ देते हैं। देख लो इसे, फिर आगे बढ़ते हैं। एक सेंटेंस है, आई फील गिल्टी, मैं दोषी महसूस करता हूँ, अबाउट फॉरगेटिंग हर बर्थडे, उसके बर्थडे को भूलकर। अब यहाँ पे अबाउट जो है इसका मीनिंग नहीं निकल रहा है, जैसे यहाँ पे तो ऑफ का निकल आया था का, यहाँ पे नहीं निकल रहा, ये सेंस दे रहा है। तो प्रीपोजिशन जगह जरूरी नहीं है हर जगह एक मीनिंग ही दे, सेंस भी होता है। और यहाँ पे हम दूसरी चीजें भी लगा सकते हैं, कोई ऐसा नहीं है कि अबाउट ही लगा होगा तभी सही माना जाएगा, एक सेंस दे रहा है। आगे बढ़ते हैं, Fifth sentence, hardly had we settled down, मुश्किल से ही हम बैठे थे। अभी एक्सक्यूज मी, थोड़ा सा जो है खांसी आ, थोड़ा मौसम चेंज हुआ है तो थोड़ी दिक्कत है। Hardly had we settled down, मुश्किल से ही हम बैठे थे। व्हेन वी वर स्टार्टल्ड, जब हम चौंक गए, बाय द लाउड नॉइज, तेज आवाज द्वारा, बीइंग मेड, पैसिव वॉइस है, बीइंग पैसिव वॉइस है, बीइंग के बाद में थर्ड फॉर्म, बीइंग मेड जो करी गई थी, आउटसाइड द हाउस, घर के बाहर। इसको अगर हम देखें तो हार्डली एडवर्ब है, और एडवर्ब से भी हम सेंटेंस शुरू करते हैं जोर देने के लिए। जैसे हिंदी में होता है बस आ रही है, बस सब्जेक्ट है, आ रही है। अब इसे मैं बोल दूं आ रही है बस, तो समझने वाला तो सेंस निकाल रहा है ना, आ रही है बस। तो यहाँ पे भी क्या है, जब एडवर्ब होता है तो सब शुरू में लिख लेते हैं, और जब एडवर्ब आप शुरू में लिखोगे तो आपको हेल्पिंग वर्ब लगानी पड़ेगी, हार्डली हैड वी, वरना क्या लिख सकते थे, वी हैड हार्डली। जब हार्डली हैड वी लिखते हैं तो ये जोर देता है, मुश्किल से ही हम बैठे थे, ये सही है, पास्ट परफेक्ट है, थर्ड फॉर्म है। When we were startled, passive है, जब हम चौंक गए, स्टार्टल्ड यहाँ पे एडजेक्टिव है।
adjective है व्हेन वी वर स्टार्टल्ड हम चौंक गए थे, चौंकना adjective है। जैसे हम कहते हैं America is a developed country developed आ गया, इसके बाद में डेवलप्ड पैसिव वॉइस नहीं है is a developed developed third form है। इसी तरीके से ये adjective है थर्ड फॉर्म से बना है तो थर्ड फॉर्म वाले भी adjective होते हैं। वर स्टार्टल्ड ये adjective है थर्ड फॉर्म से बना है। बाय द लाउड नॉइस तेज आवाज़ द्वारा हम चौंक गए। बीइंग मेड पैसिव वॉइस है। विच वॉज़ मेड विच छिपा हुआ है, और वॉज़ ना लगा के क्या लगा दिया? Being which was made which being made तो यहाँ पे विच छिपा लिया, ठीक है? सेंटेंस को जोड़ दिया है। बीइंग मेड करी गई थी आउटसाइड द हाउस ये सेंटेंस सही है। अब बहुत लेंदी डिफ़िकल्ट इस वजह से लग रहा है क्योंकि ये लेंदी सेंटेंस है। तो हम अगर देखें तो हार्डली के साथ में जो है, हम वैन यूज़ करते हैं। ये जनरली मिस्टेक में आता है, हार्डली के साथ में वैन यूज़ करा जाता है। तो ये पार्ट सही हो गया और बाकी पूरा सेंस भी सही आ रहा है। वी वर स्टार्टेड ये adjective है थर्ड फॉर्म है, सही है बाय द लाउड नॉइज़ सही है सेंटेंस आगे बढ़ते हैं, कुछ सेंटेंस है यहाँ पे। He had he hardly ate anything past indefinite में हार्डली को हमने एडवर्ब को पहले लिख लिया वर्ब से पहले। उसने मुश्किल से ही खाया था, या फिर हम बाद में भी लिख सकते हैं ही एट हार्डली एनीथिंग इसे आप शुरू में भी बना सकते हो हार्डली एडवर्ब है। Hardly did he eat anything helping verb I hardly did he eat anything ऐसे ही बना सकते हो वो ज़ोर देने के लिए। हार्डली के साथ में हम वैन लगाते हैं। I had hardly stepped out मैंने मुश्किल से ही बाहर पैर रखे। When it started raining जब बारिश होने लगी। देख लो इसे हार्डली के साथ में वैन आ गया। इससे भी हम ऐसे बना सकते थे। Hardly had I stepped out when it started raining six sentence he looked upon me उसने मुझे देखा। लेवल आइड फॉर स्थिर आँखों से। फ्यू मोमेंट्स कुछ क्षणों तक। बिफोर ही स्टार्टेड स्पीकिंग बोलने से पहले। बोलने से पहले। अब यहाँ पे देखें लुक एक ऐसा वर्ड है, इसके साथ बहुत ज़्यादा प्रपोजिशन आते हैं। जब हम ऑर्डिनरी लुक लगाते हैं सीन सिंपल है देखना। जब ध्यान से देखने के लिए आता है तो लुक एट आता है गेज स्टेयर तो लुक एट आपको ज़्यादा मिलेगा। लुक भी मिलेगा बिना प्रपोजिशन के, ठीक है? वरना लुक एट लगा दो जब ध्यान से देख रहे हो लुक एट लगा दो। यहाँ पे क्या है? लुक अपॉन लुक अपॉन जो है, ये अलग मीनिंग होता है, ये मैं आपको बताऊँगा। उसने मुझे स्थिर आँखों से देखा मींस यहाँ पे देखना है, ध्यान से देखना। तो आप एट ही लगाओ यहाँ पे, अपॉन का कोई सेंस ही नहीं है। लुक के बहुत सारे प्रपोजिशन होते हैं जो आते हैं, वो मैं आपको बतला रहा हूँ। He looked at me he stared at me उसने मुझमें देखा लेवल आइड स्थिर आँखों से फॉर अ फ्यू मोमेंट्स कुछ क्षणों तक। बिफोर ही स्टार्टेड स्पीकिंग उसके बोलने से पहले। अब यहाँ पे सेंटेंस है, देखो शी लुक्ड उसने देखा अपॉन या ऑन दिस अफेयर इस मामले को उसने देखा एज अ जोक एक चुटकुले के तौर पे देखना, देखा। उसने इस मामले को चुटकुले के तौर पे देखा। तो लुक्ड अपॉन या लुक्ड ऑन होता है कंसीडर माना, ये सेंस देता है मानने का। उसने माना इस अफेयर को, उसने she considered this affair as a joke. तो लुक्ड, लुक अपॉन या लुक ऑन, कंसीडर का सेंस देता है, ये आपको कम मिलेगा, ठीक है। लुक ऑन जो होता है ये बहुत मिलेगा, ये होता है वॉच। जब आप कोई मैच देख रहे हो, मूवी देख रहे हो, I am watching movie, I am looking on movie, वहाँ लुक एट नहीं आएगा जब ऑडियंस के तौर पे देख रहे हो। अ लार्ज क्राउड, बहुत बड़ी भीड़, लुक्ड ऑन देखी, बहुत बड़ी भीड़ ने देखा, एज द बैंड प्लेड, जब बैंड प्ले कर रहा था, बजा रहा था, तो बहुत बड़ी भीड़ ने देखा, तो ऑडियंस है, बहुत बड़ी भीड़ ने देखा। She looked up from her book, जब आप डिक्शनरी में कोई मीनिंग देखते हो तो लुक अप आता है, डिक्शनरी का सेंस देता है। I am looking up the word, मैं वर्ड को देख रहा हूँ, मींस डिक्शनरी में ढूंढ रहा हूँ। अब ये मोबाइल में भी यूज कर सकते हो, ठीक है। I am looking for my keys, look for समझ गए होगे, लुक फॉर होता है search, I am searching my keys, तो इस सर्च का सेंस देता है लुक फॉर, सर्च का। लुक डाउन, अब इसका मीनिंग मैं कहूँ तो ये सिंपल सा है, लिस्ट है पूरी, उसमें ऊपर से नीचे की तरफ देख रहे हैं, तो आई एम लुकिंग डाउन, तो लुक डाउन हो गया, ये सिंपल सा है। आई लुक डाउन, मैंने नीचे की तरफ देखा लिस्ट में, but could not see his name, लेकिन उसका नेम नहीं देख सका। इसको एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ेंगे हम। अब देखो आगे है sentence, looking into, we were looking into this matter. Look into होता है इन्वेस्टिगेट, हम इस मैटर को की छानबीन कर रहे हैं, इस मैटर को देख रहे हैं, छानबीन का सेंस देता है इन्वेस्टिगेट का। The police are investigating this matter, the police are looking into this matter, investigating या लुकिंग इनटू। जब आप किसी जगह जाओ, घूमो इधर उधर, तो वहाँ पे लुक अराउंड आएगा, अराउंड होता है इधर उधर, अराउंड चारों ओर, और लुक इधर उधर घूमने गए तो विजिट का सेंस देता है, ठीक है। शी स्पेंड द आफ्टरनून, उसने दोपहर का समय बिताया, looking around the town, town में इधर उधर घूमने में, इधर उधर घूमने में मीन्स इधर उधर देखने में, उसने दोपहर का समय बताया टाउन में इधर उधर देखने में। अगला है to think about what will, जब आप सोचो क्या होगा, क्या होगा आगे, लुक अहेड, आगे देखो, आगे की सोचो, तो लुक अहेड आता है इन द फ्यूचर, ठीक है, फ्यूचर सेंटेंस है वी आर, वी आर ट्राइंग, हम कोशिश कर रहे हैं टू लुक अहेड, आगे की देखने की, आगे की सोचने की, हम आगे की सोचने की कोशिश कर रहे हैं, एंड सी, और देखें व्हाट आर ऑप्शंस आर, हमारे क्या ऑप्शंस हैं। तो लुक अहेड है आगे की देखने की या आगे की सोचने की, टू थिंक, जब आप आगे फ्यूचर के बारे में सोचो, हम कोशिश कर रहे हैं आगे के देखने की, हम कोशिश कर रहे हैं आगे के सोचने की। नेक्स्ट है टेक केयर ऑफ, देखभाल करना, लुक आफ्टर, यहां लिख दे रहा हूं मैं, देखभाल करना।
Don't worry about Neha, Neha के बारे में चिंता मत करो। She can look after herself, वो अपनी देखभाल कर सकती है। तो लुक आफ्टर होता है देखभाल करना। स्क्रीनशॉट ले लो। तो लुक के साथ में बहुत सारे प्रीपोजिशन आते हैं और सबसे ज्यादा जो यूज होता है वो लुक एट होता है, लुक ऑन यूज होता है ऑडियंस के तौर पे, ये तो मेन है। लुक इनटू इन्वेस्टिगेट के तौर पे होता है, ये आपको ध्यान रखना, और लुक फॉर सर्च के तौर पे। Seven sentence, the man who was blind with the right eye, आदमी जो अंधा था सीधी आँख से, वॉज अ नटोरियस क्रिमिनल, वो एक कुख्यात क्रिमिनल था। क्रिमिनल नाउन, नटोरियस इसकी विशेषता बतला रहा है तो एडजेक्टिव, इसका नाउन नटोरिटी होता है। ऑफ दिस एरिया, इस एरिया का कुख्यात क्रिमिनल था। द मैन हु, ठीक है, आदमी जो, वॉज ब्लाइंड, आदमी जो अंधा था, ठीक है, विद द राइट आई, जब ब्लाइंड हो, अंधे की बात हो और आँख की बात हो, ब्लाइंड कई सेंस में आता है, जब ब्लाइंड की बात हो आँख से रिलेटेड तो हम यूज करते हैं in. Blind in the right eye, blind in left eye, he is blind in one eye, वो एक आँख से अंधा है, तो ब्लाइंड के साथ में इन आता है। जब आप आँखों के लिए बात करो, ही इज ब्लाइंड, वो अंधा है, इन बोथ आईज, दोनों आँखों से, तो इन दोनों के लिए आया है, ठीक है, दोनों आँखों से, तो आँख के लिए जब अंधा हो तो इन आता है, लेकिन जब अंधापन किसी और चीज के लिए आए तो हम फिर दूसरे प्रीपोजिशन लाते हैं। स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं। सॉरी स्टूडेंट्स, बीच में खांसी हो गई थी। अब यहाँ पे ब्लाइंड का जो मतलब है वो जो है अंधे के लिए नहीं आ रहा है, वो आ रहा है किसी और चीज के लिए। He was blind with fury, वो गुस्से में अंधा हो गया, गुस्से में पागल हो गया, गुस्से में पागल हो गया मीन्स गुस्से में अंधा हो गया। तो ब्लाइंड विद फ्यूरी, फ्यूरी होता गुस्सा, मीन्स वो अपने सेंस भूल गया, इतना गुस्सा हो गया कि वो रीजनेबली बिहेव नहीं कर पाया, तो वो अपने गुस्से में अंधा हो गया। तो ब्लाइंड विद फ्यूरी, जब आँख हो तब ध्यान रखना blind in eye, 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 ध्यान रखना, ठीक है। बाकी तो हम कैसे भी लगा लें। जब आप किसी चीज के प्रति ब्लाइंड हो, किसी कमी के प्रति ब्लाइंड हो, शी सीम्स ब्लाइंड, वो जो है ब्लाइंड प्रतीत होती है टू हिज फॉल्ट्स, उसकी कमियों के प्रति वो अंधी प्रतीत होती है। तो यहाँ पे टू हिज फॉल्ट्स, उसके फॉल्ट्स के प्रति वो अंधी प्रतीत होती है। तो ये एक सेंस दे रहा है, यहाँ पे टू आया, बस आँख के लिए आपको इन लगाना है। As I turn the corner, जैसे ही मैं कॉर्नर में मुड़ा, द सन ब्लाइंडेड मी, यहाँ पे वर्ब है ट्रांसटिव वर्ब, सन ने मुझे अंधा कर दिया। So I did not see the other car, इस वजह से मैं दूसरी कार नहीं देख पाया। स्क्रीनशॉट ले लो। तो ब्लाइंड के साथ में हम जो है इन ही लगाते हैं आँख के तौर पर, बाकी में हम प्रीपोजिशन जरूरत के हिसाब से लगा लेते हैं, वर्ब में हमने नहीं लगाया है। Blinded me. Eight sentence, ईच ऑफ बॉयज ब्रॉट, हर एक लड़का लाया, पास्ट इंडेफिनिट में, his own unique talent to, अपना अद्भुत टैलेंट टीम में, टू द टीम, टीम है, टीम में लाया, ठीक है, टू द टीम। अब ईच ऑफ बॉयज, जब यहाँ पे नाउन हो, ये नाउन है, जब यहाँ पे नाउन हो और ईच से जुड़ा हो तो आप हमेशा जो है ईच, आइदर, नाइदर हो, एवरी हो, तो यहाँ पे हम दी लगाते हैं, each of the boys, neither of the boys, either of the boys. अब ये चीज थोड़ा सा ध्यान रखनी, यहाँ पे कुछ सेंटेंस है उससे आपको क्लियर चीजें हो जाएँगी। Each of the boys noun में आता है, ये नाउन होना चाहिए। एक सेंटेंस है यहाँ पे, ईच ऑप्शन, ईच सिंगुलर होता है, ध्यान रखना, इसके साथ में ऑप्शन आया है, सिंगुलर है, ऑप्शंस नहीं है, ईच सिंगुलर, ये मिस्टेक बहुत आता है। Every boy, each boy, boys नहीं, ईच बॉय हैज, सिंगुलर है, सिंगुलर है, इट्स ओन एडवांटेजेस, हर एक ऑप्शन की अपनी एडवांटेजेस, खूबियाँ और कमियाँ हैं। लेकिन अगर ईच के साथ में ऑफ हो और प्रोनाउन हो तो प्रोनाउन प्लूरल आएगा, ध्यान रखना है, प्रोनाउन प्लूरल आएगा, ईच ऑफ अस या फिर आता ईच ऑफ देम, प्लूरल आएगा, सिंगुलर नहीं आएगा कि हिम लगा दो आप, हर लगा दो। Each of us, each of them, ये भी सिंगुलर है, ईच के साथ में आपने इज लगाया। Each of us is responsible, हम में से हर एक कोई जिम्मेदार है for keeping the environment clean, environment को साफ रखने में। अब यहाँ पे देखते हैं each of, either of, neither of के बाद प्लूरल नाउन हो, नाउन हो अगर प्लूरल है, ठीक है, प्लूरल नाउन के पहले आप दी लगाओगे, नाउन प्लूरल ही होगा, ईच ऑफ बॉयज प्लूरल ही नाउन होगा, यहाँ दा आएगा। नाइदर ऑफ, ध्यान रहे, ठीक है, ये प्लूरल प्रोनाउन है, प्रोनाउन का प्लूरल नाउन है, प्लूरल नाउन है, और इससे पहले दी आएगा जरूर। अगर ये प्रोनाउन होता तो नहीं आता, जैसे neither of soldiers, neither of them, neither of us, तो तो नहीं आता। लेकिन अगर ये प्रोनाउन है neither of the boys, neither of the girls, either of the girls, तो इसमें जो है अगर नाउन है तो आप दी जरूर लगाओगे, और ये प्लूरल आएगा और ये सिंगुलर आएगा, ये भी ध्यान रखना, ये सिंगुलर ही आएगा, ये सिंगुलर ही रहते हैं, ठीक है। Neither of the soldiers was injured, कोई सा भी सोल्जर इंजर्ड नहीं था। तो इस रूल को ध्यान रख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, बहुत इंपॉर्टेंट और ये कंफ्यूजन कई बार करता है, इन सेंटेंस को ध्यान रखना। कई बार हमें रूल जो होता है वो सेंटेंस के जरिए भी ध्यान रहते हैं। आगे बढ़ते हैं, nine sentence, the streets of Delhi, Delhi की सड़कें आर वाइडर, चौड़ी हैं, then that of Mumbai, Mumbai से। यहाँ पे तुलना हो रही है, दिल्ली की सड़कें प्लूरल है मुंबई की सड़कों से। अभी स्टूडेंट्स Sorry students, the streets of Delhi, Delhi की सड़कें, यहाँ प्लूरल है और यहाँ पे जो है सिंगुलर दे दिया है। तो दिल्ली की सड़कों की कल्प जो तुलना हो रही है वो हो रही है मुंबई की सड़कों से। तो क्या है, दैट का प्लूरल क्या होता है, दोज. अच्छा, रिपीट करना, करना बुरा होता है। The streets of Delhi are wider than the streets of Mumbai. The streets, the streets repeat होता है, तो रिपीट को बचने से लिए, रिपीट रेपिटेशन से बचने के लिए हम जो है यहाँ पे दैट या दोज का यूज करते हैं। दैट अगर सिंगुलर होता और दोज प्लूरल है तो स्ट्रीट्स प्लूरल है, दोज प्लूरल हो गया। एक सेंटेंस को देखते हैं, the climate of Pune, climate यहाँ पे सिंगुलर है, पुणे का क्लाइमेट इज बेटर, बेहतर है than that of Mumbai, Mumbai से। अब दैट भी सिंगुलर हो गया, climate of Pune is better than the climate of Mumbai. तो रिपीटिशन से बचना है तो हमने जो है दैट ऑफ लगा दिया। देख लो इसे एक बार, फिर आगे बढ़ते हैं। अब लास्ट सेंटेंस है tenth, they must help me, वे अवश्य मेरी मदद करेंगे, मदद, उन्हें अवश्य मेरी मदद करनी चाहिए, उन्हें अवश्य मेरी मदद करनी चाहिए to finish the work, work को फिनिश करने के लिए, एंड एंश्योर, और पक्का करें एवरीथिंग इज कंप्लीटेड, हर एक चीज कंप्लीट हो गई हो, उन्हें अवश्य मेरी मदद करनी चाहिए, ठीक है, टू फिनिश द वर्क। अब यहाँ पे मिस्टेक है, देखा जाए तो इसमें मिस्टेक नजर नहीं आ रही है। फिर वही चीज आती है इंग्लिश में कि एक सेंस होता है, ये नेटिव स्पीकर को आसानी से ध्यान रहता है, हमें दिक्कत होती है। तो यहाँ पे आपको कुछ वर्ब ध्यान रखने हैं, स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना, बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, इसका आप ध्यान रखना पड़ेगा, कुछ रूल्स को रखना पड़ेगा, सेंटेंस को रिवाइज करते रहो। हेल्प के साथ में हम इन्फिनेटिव, हेल्प है वर्ब और ये फिनिश भी वर्ब है, दोनों वर्ब है, सहायता करना, फिनिश खत्म करना। इनको जब हम यूज, यूज करते हैं तो इन्फिनेटिव विदाउट टू यूज करते हैं, टू नहीं लगाओगे हेल्प के साथ में, हेल्प मी फिनिश। अब आप कहोगे ऐसे कैसे भाई, टू फिनिश अच्छा लग रहा है, ये एक रूल बना रहा है जो पहले से ही चला आ रहा है, और इसमें जो होता है हेल्प और कुछ वर्ब ऐसी जिनके साथ हम इन्फिनेटिव बिना टू के यूज करते हैं। एक सेंटेंस को देखते हैं, यू वर्क हार्ड, वर्ब है, तुम मेहनत करते हो, टू अर्न मनी, रुपया कमाने के लिए, क्या ये इन्फिनेटिव, ठीक है, इन्फिनेटिव है, दो वर्ब को टू से जोड़ दिया, ये भी वर्ब है, ये भी वर्ब है, दो वर्ब को टू से जोड़ दिया। हेल्प भी वर्ब है, अर्न भी वर्ब है, लेकिन यहाँ पे बिना टू से जोड़ा है, टू यहाँ पे नहीं लगाया, टू नहीं लगाया। यू हेल्प मी, तुम मेरी मदद करते हो रुपया कमाने में, तो हेल्प के साथ में हम इन्फिनेटिव का यूज करते हैं बिना टू के, तो बिना टू के यूज करा है। अब आगे देखते हैं, लास्ट स्क्रीनशॉट होगा। कुछ वर्ब है, लेट, बिड, आज्ञा देना, हेल्प, मेक, एक्टिव वॉइस में, ये वर्ब केवल एक्टिव वॉइस में, ध्यान रखना, केवल एक्टिव वॉइस में। डायरेक्ट इन्फिनेटिव मींस बिना टू के यूज करोगे, फर्स्ट फॉर्म यूज करनी है बिना टू के। अगले वाले में सेंटेंस देखते हैं, She let me go, उसने मुझे जाने दिया। यहाँ पे कुछ नहीं आया, कुछ नहीं आएगा, टू नहीं आएगा, टू नहीं आएगा। She let me go, let भी वर्ब है फर्स्ट फॉर्म और गो भी फर्स्ट फॉर्म है। आई बेड सेकंड फॉर्म है वर्ब की, ठीक है। आई बेड हिम लीव, मैंने उसे अलविदा कहा। I bade him leave the room, मैंने उसे रूम से जाने को कहा। अलविदा कहना आता है बेड की सेकंड फॉर्म बेड। अब यहाँ पे देखो लीव फर्स्ट फॉर्म है, ये सेकंड फॉर्म है, तो आखिर क्यों आई फर्स्ट फॉर्म? क्योंकि यहाँ पे टू नहीं लगाया है, इन्फिनेटिव यूज करा है बिना टू के। तो बिड के साथ में आप बिना टू के जो है वर्ब यूज करोगे। आई बेड हिम, टू छिपा हुआ है, लीव आ गया। नेक्स्ट है पॉजिटिव वर्ब है, जब हम काम करते नहीं करवाते हैं, किसी से करवाते हैं। मैंने पत्र लिखा, ठीक है, मैंने पत्र लिखवाया, तो ये पॉजिटिव वर्ब है। आई मेड हिम वॉश, मैंने उससे धुलवाए ऑल द क्लोथ, सारे कपड़े, मैंने उससे सारे कपड़े धुलवाए। मेड सेकंड फॉर्म है वर्ब की, और वॉश यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म है। फर्स्ट फॉर्म कैसे आ गई, जबकि ये तो सेकंड फॉर्म में होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे टू छिपा हुआ है। आई मेड हिम वॉश, तो आई मेड हिम टू छिप गया, I made him wash all the clothes. और ये कहाँ पे रूल लगता है, एक्टिव वॉइस में। अब ये वर्ब अगर पैसिव वॉइस में हो, बिड, हेल्प और मेक, तब आप टू लगाओगे। अब आपको टू लगाना है। जैसे सेंटेंस है, यही सेंटेंस है, he was bidden to leave the room, उसको कहा गया रूम को छोड़ने को, बाय मी, उसको मेरे द्वारा रूम को छोड़ने को कहा गया। He was bidden, third form है बिडन, और यहाँ पे टू से जोड़ दिया, टू लीव। अब यहाँ पे आ गया, तो बिड के साथ में फर्स्ट फॉर्म जो है टू और इन्फिनेटिव यूज करा है, क्यों? क्योंकि ये पैसिव वॉइस में, जबकि यहाँ पे ये नहीं यूज करा था। Bid him leave, bidden to leave. I must be helped, मेरी अवश्य मदद करनी चाहिए, to finish the work, work को फिनिश करने के लिए। अब यहाँ पे हेल्प के साथ में टू और फिनिश, दो वर्क को टू से जोड़ दिया, क्यों? क्योंकि पैसिव वॉइस में हम हेल्प के साथ में टू जोड़ सकते हैं। He was made to wash, उससे धुलवाए गए, ऑल द क्लोथ, सारे कपड़े, बाय मी, मेरे द्वारा, उससे सारे कपड़े मेरे द्वारा धुलवाए गए। तो मेड टू वॉश, धुलवाए गए सारे कपड़े मेरे द्वारा। तो यहाँ पे जो है पैसिव वॉइस में मेड का यूज हुआ है, तो यहाँ पे इन्फिनेटिव यूज करा टू वाला, और यहाँ पे हमने नहीं करा था। इसे एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं। खत्म हो गया है वैसे, अगले वीडियो मिलेंगे स्टूडेंट्स।